हेलो दिनेश जी, आपको तथा मेरे समस्त चाहने वालों को Durga Puja व दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी Durga Puja व Dussehra to all.
Thank you Shalu ji, आपको भी मेरी तरफ से और हमारे समस्त दर्शकों की तरफ से Durga Puja, Dussehra और विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं।
अच्छा दिनेश जी, क्या आपको मालूम है कि नवरात्रि नौ दिन क्यों मनाई जाती है?
हाँ बिल्कुल, अ, हम लोग अ, नौ दिनों में माँ दुर्गा के विभिन्न अ, रूपों की आराधना करते हैं, इसलिए ये नौ रात्रि मनाई जाती है।
करेक्ट। तो बताइए, दुर्गा के वो नौ रूप कौन-कौन से हैं?
अ, अ, नौ रूपों में अ, शैलपुत्री, अ, दुर्गा, अ, बा, बाकी नहीं पता।
ठीक है, मैं बता देती हूँ।
बिल्कुल।
प्रथम शैलपुत्री च, द्वितीयं ब्रह्मचारिणी, तृतीयं चंद्रघंटेति, कूष्मांडेति चतुर्थकं, पंचमं स्कंदमातेति, षष्ठं कात्यायनीति च, सप्तमं कालरात्रीति, महागौरीति चाष्टमं, नवमं सिद्धिदात्री च, नवदुर्गा प्रकीर्तिता, उक्तान्येतानि नामानि ब्रह्मणैव महात्मना। अर्थात क्रमशः शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कूष्मांडा, स्कंदमाता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी तथा सिद्धिदात्री।
Wow, thank you Shalu ji, actually I was not knowing. बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे और हमारे दर्शकों को ये अ, नौ विभिन्न रूप बताए और अलग-अलग दिनों में कौन-कौन से रूप की पूजा होती है वो भी बताया, और आपने अ, संस्कृत का भी प्रयोग किया। तो रियली, अ, मेरे लिए तो एक अ, नया इन्फॉर्मेशन था। मुझे लगता है काफ़ी हमारे दर्शकों को भी ये बातें नहीं पता रही होंगी। अ, तो अ, Shalu जी, मुझे एक चीज़ बताइए कि आज के दिन को हम लोग अ, विजयदशमी या दशहरा अ, के, के नाम से भी अ, मनाते हैं, तो हम ऐसा क्यों कर रहे हैं?
हाँ, दशहरा या विजयादशमी हिंदुओं का एक प्रमुख शक्ति पूजा का त्योहार है। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को इसका आयोजन होता है। भगवान राम ने इसी दिन रावण का वध किया था तथा मां दुर्गा ने नौ रात्रि एवं दस दिन के युद्ध के उपरांत महिषासुर पर विजय प्राप्त की थी। इसे असत्य पर सत्य की विजय के रूप में माना जाता है।
इसीलिए इस दशमी को विजयादशमी के नाम से भी जाना जाता है।
Okay okay, thank you Shalu ji, ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी थी मेरे लिए और मुझे लगता है हमारे दर्शकों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी थी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद Shalu जी।
धन्यवाद दिनेश जी। पुनः आपको व सभी दर्शकों को विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं।
Thank you Shalu ji, thank you.